ये आकाशवाणी है। अब आप चंद्रिका जोशी से समाचार सुनिए। वायुसेना अध्यक्ष air chief marshal N A K Brown ने कहा है कि अगर पाकिस्तान फिर से युद्ध विराम का उल्लंघन करेगा तो भारत को कुछ अन्य विकल्पों पर विचार करना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि ऐसी घटनाओं का जारी रहना सहन नहीं किया जा सकता। नई दिल्ली में एक कार्यक्रम के अवसर पर पत्रकारों से उन्होंने कहा कि भारत स्थिति पर निगरानी रखे हुए है। उन्होंने कहा कि दोनों देशों के बीच युद्ध विराम समझौते का सम्मान किया जाना चाहिए। खबरों में कहा गया है कि पाकिस्तानी सेना ने कल शाम जम्मू कश्मीर में कृष्णा घाटी और सोना गली सेक्टरों में कई भारतीय चौकियों पर फिर से गोलीबारी की। इस बीच प्रधानमंत्री कार्यालय के सूत्रों ने आकाशवाणी को बताया कि रक्षा सचिव और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार ने प्रधानमंत्री को नियंत्रण रेखा की मौजूदा स्थिति के बारे में जानकारी दी है। भारत और पाकिस्तान के बीच तनाव कम करने के लिए नियंत्रण रेखा पर ब्रिगेडियर स्तर की फ्लैग बैठक के भारत के अनुरोध पर पाकिस्तान से अभी कोई जवाब नहीं मिला है। जम्मू कश्मीर में नियंत्रण रेखा से श्रीनगर मुजफ्फराबाद मार्ग के जरिए व्यापार आज जारी रहा, लेकिन पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर और जम्मू कश्मीर के बीच बस सेवा स्थगित किए जाने से अट्ठावन भारतीय और पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर के पैंसठ निवासी नियंत्रण रेखा के दोनों तरफ फंसे रहे। पुंछ के व्यापार सुविधा अधिकारी अब्दुल हमीद शेख ने बताया कि सोमवार को कोई बस सेवा उपलब्ध नहीं होगी। पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश ने महिलाओं के जघन्य अपराधों की तेजी से सुनवाई के लिए हरियाणा की 11 और पंजाब की 8 अदालतों को फास्ट ट्रैक अदालत के रूप में काम करने के आदेश दिए हैं। न्यायालय ने दोनों राज्यों और चंडीगढ़ के सभी जिला तथा सत्र न्यायाधीशों को निर्देश जारी कर 10 दिन के अंदर इस तरह के सभी लंबित मामलों की हर दिन सुनवाई करने की व्यवस्था करने को कहा है। पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ में इस तरह के 200 से अधिक लंबित मामले हैं जिन्हें फास्ट ट्रैक अदालतों को ट्रांसफर किया जाएगा। झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस पार्टी ने आज झारखंड के राज्यपाल से अलग अलग मुलाकात और उनसे राज्य में नई सरकार बनाने के लिए और समय देने का अनुरोध किया। बाद में झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक दल के नेता हेमंत सोरेन ने बताया कि राज्य में नई सरकार के गठन की संभावनाएं हैं। कांग्रेस नेता के एन तृप्ति ने कहा कि पार्टी की राज्य इकाई हाईकमान के निर्देशों का इंतजार कर रही है। त्रिपुरा विधानसभा चुनाव के लिए अंतिम मतदाता सूची प्रकाशित कर दी गई है। इसके अनुसार मतदाताओं की कुल संख्या तेईस लाख बावन हजार पाँच सौ पाँच है। ये मसौदा मतदाता सूची में वोटरों की संख्या से तीन दशमलव तीन प्रतिशत अधिक है। साठ सदस्यों वाली विधानसभा का चुनाव अगले महीने के चौदह तारीख को होगा। इस बीच कांग्रेस ने राज्य विधानसभा चुनाव के लिए अपने अड़तालीस उम्मीदवारों की सूची जारी कर दी है। माताबारी सीट के लिए जल्दी ही उम्मीदवार के नाम की घोषणा की जाएगी। पार्टी ने ग्यारह सीटें अपने सहयोगी आईएनपीटी के लिए छोड़ी हैं। स्वामी विवेकानंद की डेढ़ सौवीं जयंती पर आज राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने नई दिल्ली में राष्ट्रपति भवन में कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी और कई मंत्रियों की उपस्थिति में समारोह का उद्घाटन किया। इस अवसर पर स्वामी विवेकानंद की स्मृति में सिक्के और डाक टिकट जारी किए गए। इस अवसर पर पश्चिम बंगाल में मुख्य कार्यक्रम कोलकाता के सॉल्ट लेक स्टेडियम में हुआ, जहां राज्यपाल एम के नारायणन ने विश्व युवा महोत्सव का उद्घाटन किया। उन्होंने युवाओं से कहा कि वे स्वामी विवेकानंद द्वारा दिखाए गए मार्ग का अनुसरण करें। मुख्यमंत्री सुश्री ममता बनर्जी ने युवाओं को स्वामी जी के संदेश और आदर्शों का अनुपालन करने का संकल्प दिलाया। भारत में एचआईवी के नए मामलों में सत्तावन प्रतिशत की कमी आई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री गुलाम नबी आजाद ने बताया कि एचआईवी के बारे में खासकर युवाओं को जागरूक करने के लिए सरकार हर संभव प्रयास कर रही है। उन्होंने बताया कि रेड रिबन एक्सप्रेस रेलगाड़ी एचआईवी एड्स और स्वास्थ्य संबंधी अन्य विषयों के बारे में एक करोड़ चौदह लाख लोगों तक संदेश पहुंचा चुकी है। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।